नमस्कार दोस्तों और welcome back. आप देख रहे हैं Hindi automobile channel A P technical Guru और मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त एपी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस चैनल पर हम लाते हैं लेटेस्ट न्यूज़ Automobile सेक्टर्स की, चाहे वो इवेंट्स हों, ऑफर्स हों, यानी डिस्काउंट्स ऑफर्स हों या नए वेरिएंट्स कंपनियां लॉन्च कर रही हैं उनके अपडेट ला रहे हैं, तो सारी सूचना हम आपके साथ शेयर करते हैं डेली नाइन पी एम पर एक न्यू वीडियो के द्वारा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें अवश्य, लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर, साथ ही वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी बिल्कुल अपडेट रहें लेटेस्ट ऑटोमोबाइल्स न्यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं महिंद्रा की एक शानदार गाड़ी के बारे में, क्योंकि ये हमारे कुछ व्यूअर्स की चॉइस थी बहुत टाइम से कि आप लाते हैं सर इस चैनल पर फाइव seater बहुत सारी गाड़ियों के बारे में, और लेकिन हमें कुछ ऐसी चाहिए जो मोर स्पेसियस हो, प्लस अगर हमारे फैमिली में सिक्स मेंबर हैं तो हम उसमें भी कंफर्ट में रहें। क्योंकि आप जानते हैं फ्रेंड्स, अगर हम कोई फाइव seater लेते हैं तो निश्चित रूप से उसमें एक सीट तो आपकी ड्राइवर के पास चली जाती है, शेष केवल फोर सीट हमारे लिए बचती हैं। तो इन फोर सीट पर अगर हमारे कुछ एक्स्ट्रा मेंबर्स हैं तो एडजस्ट नहीं हो पाते हैं Space की वजह से। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वीडियो आज की है, इसलिए हम सेलेक्ट करके लाए हैं महिंद्रा की एक 6 seater गाड़ी। अब महिंद्रा की सेलेक्ट करने का कारण है कि फ्रेंड्स, अगर हम अन्य किसी ब्रांड्स की, पर्टिकुलर ब्रांड्स की गाड़ी लेते हैं तो हमें डायरेक्ट 7 seater मिलती है, तो 7 seater जाने पर उसका बजट भी काफ़ी हाईएस्ट हो जाता है और इसका बजट आपको मिलता है लगभग उन्हीं गाड़ियों के बराबर जो नॉर्मली आप परचेज करना पसंद करते हैं, चाहे वो टियागो हो, चाहे आपकी वैगनार हो या सेंट्रो हो, तो लगभग उसी के आसपास इसका बजट रहता है, थोड़ा ही डिफरेंस आता है। लेकिन फीचर्स में आप इसमें बिल्कुल किसी तरह का कोई समझौता करने की आवश्यकता नहीं है। फीचर्स इसमें आपको वही मिलेंगे जो हाई सेगमेंट की या फुल फीचर्स गाड़ियों में मिलते हैं। जैसे कि अक्सर हम चर्चा करते हैं फोर्ड की गाड़ियों की, या कल हमने बताया था टोयोटा की गाड़ियों के बारे में, तो आपको फीचर्स लगभग वही मिल जाएंगे, लेकिन मोर Space मिलेगा। आप सिक्स लोग हैं अगर फैमिली में तो बिल्कुल कंफर्ट के साथ इसमें सफ़र कर पाएंगे। और ये बहुत ही पॉपुलर गाड़ी है जो महिंद्रा की K U V one hundred next करके आती है। इसके कई वेरिएंट्स हैं, लेकिन हम जिस वेरिएंट की बात कर रहे हैं ये है के सिक्स के प्लस के नाम से, क्योंकि 6 seater है। एक इसका आता है के सिक्स फाइव seater में। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इनके उन फीचर्स की जिसके आधार पर हम इसे रैंक देंगे कि ये गाड़ी हमें परचेज कर लेनी चाहिए, नहीं परचेज करनी चाहिए, या महिंद्रा ने इसमें क्या ऐसा प्लस किया है कि जिसे एक बेटर ऑप्शन हो सकती है, क्या ऐसा माइनस रह गया है कि जिसके लिए हम इसका सब्स्टिट्यूट भी देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं इसके इंजन की ही। तो इंजन इसमें मिलता है वन पॉइंट टू लीटर का, यानी कि काफ़ी पावरफुल इंजन है इस रेंज की गाड़ी में, जो देता है हमें सतहत्तर बी एच पी की पावर। इसके अलावा एक सौ चालीस एन एम का टॉर्क जनरेट करता है और इसका एक्सेलरेशन टाइम है चौदह सेकंड का, यानी कि टॉप स्पीड तक पहुंचने का। अगर टॉप स्पीड तक ये जाएगी उसमें लेगी चौदह सेकंड का टाइम। तो इसे हम न तो स्लो कह सकते हैं ना हाई कह सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट फीचर्स में आते हैं, जो इसका कार्गो वॉल्यूम है वो जाता है टू फोर्टी फाइव का। तो to forty five cargo volume है, आप इसे मिड मान सकते हैं इस गाड़ी के हिसाब से, लेकिन अगर आप अन्य गाड़ी से कंपेयर करें तो इसी रेंज की अन्य गाड़ियों में इससे भी कम कार्गो वॉल्यूम्स मिलता है। तो आप इसे प्लस और माइनस न समझिए, इस गाड़ी के हिसाब से बिल्कुल ही बेटर है। आप इसमें कैरी ऑन कर सकते हैं आप अपना सामान अगर आप लॉन्ग टूर पर रहते हैं, जो काफ़ी अच्छा Space महिंद्रा ने इसमें दिया है। इसके अलावा जो मेन फीचर्स हैं दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें तो एसी हीटर्स वगैरह सभी इसमें मिलते हैं। इसके अलावा इसका स्टीयरिंग आपके लिए बहुत ही बेटर है, जो एडजस्टेबल है, बिल्कुल आप अपनी सुविधा के अनुसार इसे एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्टेबल स्टीयरिंग होना इसका एक और प्लस पॉइंट हमें इसे यहाँ पर दे देते हैं। इसके अलावा कंपटीशन करते हैं अगर हम इसके टायर्स के आधार पर, तो फ्रेंड्स जहाँ पर अन्य गाड़ियाँ हैं आप देखिए इसी सेगमेंट में, तो वो दे रही हैं हमें केवल ट्यूबलेस टायर, जबकि महिंद्रा इसमें दे रहा है आपको फोर्टीन इंच के एलॉय व्हील्स। तो ये इसका सेकंड प्लस पॉइंट्स हम मानते हैं। तो टोटल हम कम लास्ट तक देखेंगे कितने प्लस पॉइंट्स इस गाड़ी को मिल जाते हैं, जिसके आधार पर हमें ये गाड़ी बाय करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड्स अब आते हैं इसके इंफोटेनमेंट्स पर, जो कि बिल्कुल एडवांस ज़माने का इंफोटेनमेंट आपको इसमें मिलता है, यानी कि सेवन इंच का टच स्क्रीन इसमें मिल रहा है, जिसके द्वारा आप सभी फैसिलिटी ले सकते हैं। रेडियो है, इसके अलावा एफ एम है, ऑक्सिलरी है, यू एस बी आउटपुट, जिसके द्वारा आप अपनी चिप का प्रयोग करके अपना एंटरटेनमेंट्स कर सकते हैं। इसके अलावा जी पी एस नेविगेशंस का बेनिफिट भी आप ले पाएंगे, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी इसमें आपको मिलती है। तो ये इसके प्लस पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट तो आप कह सकते हैं यहाँ तक ये गाड़ी कम से कम पाँच पॉइंट्स हमारे आधार पर ऐसे ले लेती है, जिसके आधार पर टेन टू फाइव पॉइंट्स इसे मिल जाते हैं। इसके बाद में अन्य फीचर्स पर चलते हैं आगे, जो कि आपको इससे कम बजट की गाड़ी में भी मिल जाते हैं, लेकिन इसमें भी वो पॉइंट्स आपको सभी मिल रहे हैं, जैसे कि पावर विंडो मिलती है, फ्रंट और रियर दोनों पावर विंडो हैं, तो ये भी इसका नेक्स्ट प्लस पॉइंट्स है, यानी कि यहाँ तक सिक्स प्लस पॉइंट्स इस गाड़ी को मिल जाते हैं हमारे हिसाब से। पावर स्टीयरिंग मिल जाती है, रियर रीडिंग लैंप है, और फ्रंट में और रियर में आपको बोतल होल्डर्स मिल जाता है। इसके अलावा आपको मिलता है मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील, यानी आप बिल्कुल स्टीयरिंग व्हील के द्वारा ही कंट्रोल कर सकते हैं ऑडियो। तो ये इसका एक बहुत ही बेहतरीन सिस्टम इसमें मिला है। तो महिंद्रा का ये एक और नेक्स्ट पॉइंट्स यहाँ पर हम इस गाड़ी को दे देते हैं। अब बात करते हैं सुरक्षा की, कि सुरक्षा के में ये कितने पॉइंट्स लेती है टेन टू। तो फ्रेंड्स देखिए, फर्स्ट आपको इसमें मिलता है ए बी एस, यानी कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, जो इसका फर्स्ट पॉइंट है। सेकंड में आपको मिल जाते हैं पावर डोर लॉक मिलते हैं, चाइल्ड सेफ्टी लॉक है, और इसके अलावा एंटी थीफ अलार्म है, सेंट्रल लॉकिंग है, और एक और पॉइंट्स यहाँ पर हम इसे दे देते हैं, ड्राइवर एयरबैग्स और पैसेंजर एयरबैग्स भी इसमें मिलते हैं। तो ए बी एस के बाद <coughs> जो नेक्स्ट पॉइंट है ई बी डी भी हमें इसमें मिल जाती है। इसके अलावा रियर सीट बेल्ट और रियर सीट बेल्ट वार्निंग इसमें मिलने जा रही है। तो यानी सुरक्षा में लगभग आप ये कह सकते हैं सभी पॉइंट्स महिंद्रा ने यहाँ पर इंक्लूड कर दिए हैं। तो आपको इस क्राइटेरिया में तो कम से कम कोई प्रॉब्लम्स नहीं होने वाली है। इसके अलावा फॉलो मी हेडलैम्प मिलता है, क्रैश सेंसर मिलता है और सेंटर में आपको मिलता है आर्म रेस्ट भी आपको मिलता है। तो आप बिल्कुल स्मूथली अपनी ड्राइविंग का लुत्फ उठा सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये सारे इसके मेन मेन पॉइंट्स हैं जो हमने आपके साथ शेयर किए हैं। इसके अलावा बात रह जाती है इसके प्राइस की जो कि मेन है। तो फ्रेंड्स इसका प्राइस स्टार्ट होता है ex showroom six point fifteen यानी कि छः लाख पंद्रह हज़ार जो ऑन रोड जाता है। आप एक लाख का डिफरेंस मानिए जो इसका आर टी ओ इंश्योरेंस और अन्य शुल्क होते हैं, तो सात लाख पंद्रह हज़ार के आसपास आपको गाड़ी ऑन रोड मिल जाती है। तो इसके बाद में आप देख सकते हैं क्या इस बजट में आपके लिए गाड़ी फिट रहती है। अगर आप मोर Space चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप इसे एक बार देख सकते हैं, क्योंकि ना तो महिंद्रा की आप जानते हैं बॉडी बिल्डअप में कोई प्रॉब्लम है, ना फीचर्स के आधार पर कोई इसे माइनस पॉइंट्स दिए जा सकते हैं। तो ये कुछ हमारे व्यूअर्स थे जिनका कमेंट्स था कि हम 6 seater गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं, तो सिक्स सीटर्स व्हीकल्स आपके लिए हम लेकर आए थे इस वीडियो में। तो आपको वीडियो ये कैसी लगी, आपका लाइक और अपने वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और फ्रेंड्स अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स के द्वारा आप जान सकते हैं किसी पर्टिकुलर ब्रांड्स या पर्टिकुलर मॉडल्स उसके वेरिएंट्स के बारे में जो आप परचेज करना चाहते हैं। तो एक बार आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिए अपने स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का नाम, प्लस लिख सकते हैं उस ब्रांड्स और वेरिएंट्स के बारे में, तो हम आपको उसके बारे में सजेशन अवश्य देंगे। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपको यूज्ड गाड़ी चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं, उसके लिए केवल आपको लिखना होगा वही अपने स्टेट और डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट्स बॉक्स में, प्लस आप शेयर कर सकते हैं अपना पिन कोड भी, जिससे कि हम आपको नियरेस्ट जो भी आपके ट्रू वैल्यू टाइप के डीलर्स हैं, यानी कि जो बिल्कुल सर्टिफाइड गाड़ियां बेचते हैं, जैसे कि महिंद्रा की आती हैं फर्स्ट चॉइस, या मारुति की आती है ट्रू वैल्यू, या टोयोटा की आती है, या अन्य ब्रांड्स भी जो अपनी वारंटी के साथ देते हैं गाड़ियां, उनके क्वालिटी चेक करने के बाद में, तो उनके जो भी डीलर्स आपके आसपास होंगे तो उनकी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। वैसे तो हम इस टाइप की वीडियो लाते रहते हैं, अगर आप चैनल से जुड़े हुए हैं तो आपको पुरानी वीडियो में भी आप जाकर देख सकते हैं, मारुति ट्रू वैल्यू की भी आपको मिल जाएगी, यहाँ पर हुंडई की भी मिल जाएगी। तो ये तो थी हमारी आज की इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स, और वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य जाएं दोस्तों। नमस्कार, जय Hind, good bye, take care, take.